नमस्कार विगी बीनियोस के दोपहर के बुलेटिन में आपका स्वागत है अब रूप करते हैं आज के हेडलाइन्स पर देहू में हुए अजित पवार के अपमान पर अमुल मिटकरी ने दिय प्रतिक लिया कि देवेंद्र फटनविस की निंदा कहा अजित पवार का अपमान है पुरे महराश्ट का अपमान कॉंग्रेस निता शेख हुसेन को प्रधान मंत्र के बारे में आपत्ति जनक बयान देना पड़ा भारी वीजेपी ने गिट्टी धन धाने में मामला दर्च कर की कानूनी कारवाई की मांग और शेर के हमले में गई व्यक्ति की जान वन विभाग से परिवार को मदद दिये जाने की की जा रही है मांग और अब खबरे विस्तार से पालक मंत्री एजित पवार के देहु में हुए अपमान से नाराज होकर अमोल मिटकरी ने प्रतिकरिया व्यक्त की है उन्होंने कहा कि मैं देविंद्रफटनवीस का निशेद करता हूँ क्योंकि वो एक लालची इंसान है अजित पवार का अपमान पुरे महराश्ट का अपमान है अजित पवार का अपमान विज़ेपी की ओर से जान बुच कर किया गया है ऐसा अमोल मिटकरी ने कहा है उन्होंने को निमंत्रित ना करना और पालक मंत्रि स्टेच पर उपस्तित होकर भी जान बुच कर उन्हें भाशन ना करने देना यह अपमान जनक बात है यह भाजपा की ओर से जान बुच कर किया है जिसके पीछे विरोधी पक्षन निता देवेंद्र फणनविस का हाथ है यह फणनविस की लालची प्रोरूत्ती है अमोल मिटकरी का कहना है कि अजित पवार देवेंद्र फणनविस जैसे नहीं है अजित पवार का सुभा उनकी कारिय प्रणाली उनका भाशन अभ्यस पूर्वक होता है जबकि फणनविस के भाशन में जाती भेद दिखता है तुकाराम महाराज की भूमी पर खड़े रहकर उनी की सीख का अपमान बीजेपी ने किया है अजित पवार का अपमान यह पूरे महाराश्टर का अपमान है अगर देवेंद्र फणनविस और प्रधान मंत्री मोदी ने माफी नहीं मांगी तो परिणा मच्छे नहीं होंगे उने वार करी संप्रदाय की विरोत का सामना करना पड़ेगा अमुल मिटकरी ने देवेंद्र फणनविस का निशेत किया है या दोगानना निमंत्रित न करना अनि पालक मंत्री स्टेज वरस्तानना जान्यों कुर्वक अजित दादांचा भाष्णाचा प्रोटोकौल डावलन ये सुडाचा राजकारन भार्ती जन्ता पार्टी तैंचे अध्यात्मिक आगाडी आन त्या माग अस्तनारा मेंदू मंजे देवेंद्र फणनविस विरोती पक्षन के यांचे कड़ून जानियों पूर्वक जालिला है देवेंद्र फणन भाष्ण देनेची हपापलेवी एक प्रोटी तैंचा मदे आहे कि मोदी जीन समोर माज़ प्रेजेंटेशन जाला तरा आगामी खाडा कदाची मोदीन चीज आगामी खेव शक्तो हाज उसना आउसान ते आनता है जहां किसान अपने खेट में अच्छी फसल के लिए बारिश होने की रहा देखता है भही दूसरी और अत्याधिक वर्षा खेट के लिए ही नहीं बलकि किसान के लिए भी हानी कारक सिध्ध हो सकती है ऐसी एक दुर्भा के पुरुन घटना मौजा पातरी तालू का किलापुर में हुई है जहां खेट के मालिक 21 वर्षे अक्षे गोविंद कामले और 19 वर्षे खेट मजूर अभे भासकर मेश्राम की खेट में बिजली गिरने से मौत हो गई कल 14 जुन को शाम करीब 4 बजी के आस पास बोरी इचोड़ गाउं के पास अशुका होटल के सामने रास्ते के बीच में अचानक बंदर के आज आने से बलेनो गाड़ी डिवाइडर को जाटक रहे जिसमें वहांचालक गंभी रुप से जख्मी हो गया सेदिस वर्षे सुहास फटनेस अपने बलेनो गाड़ी क्रमांक M.H.31 F.E.3833 से हैदराबाद से नागपुर आ रहे थे तभी राश्टे महामार्क पर बोरी इचोड़ गाउं के पास थित अशुका होटल के सामने दो बंदर रोट के बीच में अचानक आने से उन्हें बचाने के प्रयास में वहां चालक का नियंतरन बिगडने से और गाड़ी की रफतार तेज होने से गाड़ी डिवाडर से जाटक रही और दो पल्टिया लगा कर दूर जागिरी यवगात इतना भयंकर था कि वहां का भारी नुकसान हुआ है और वहां चालक की जान तो बची लेकिन सर पर और हाथों और पैरों को बहुत गंभिर चोटे आई है उन्हें अस्पिताल ले जाया गया है वड़की पुलिस टेशन के पुलिस करमचारियों ने घटना स्थल पर पहुँच कर तुरंत आगे के जाच आरम की विकेबी नियूस के लिए ये वतमाल सहजित महिंद्रे की रिपोर्ट पिल्टी ना हे ने पहुँच करमचारियों ने च्माच पर तुरा-प्रमचार ये वाल जाया है दो कहा यो चैराम की वितमाल सहर्कान है शनिवार की रात को कनान पुलिस टेशन अंतरगत पांच किलोमेटर दूरी वराड़ा परिसर के बंद टोलना के पर टोलना का सुपरवाईजर 46 वर्षे दिलीप शामराउजी बाउने को पेटोलिंग करते समय वराड़ा परिसर में बंद टोलना का NH-44 हाइवे रोड पर लग 46 वर्षे दिलीप शामराउजी बाउने ये पेटोलिंग कर रहे थे तब ही उने वराड़ा परिसर में बंद टोलना का NH-44 हाइवे रोड पर लगाय हुए लोहे की चार रेलिंग नहीं दिखी ये एक रेलिंग की कीमत 4,800 है मतलब कोल मिला कर 19,200 रुपयों का माल चोरी हुआ था इस चोरी में शामिल पाच आरोपियों को गिरफतार किया गया है शिवनंदन नवरंग सिंग, कनहिया काशिरम धुर्वे, सोहिल अब्दुल खान, शिवचरन रवी किरन शाहु, रवी कि की जाँच पुलिस निरिक्षक विलास काले, इनके मारदर्शन में सहायक पुलिस निरिक्षक फुल जहले सहित सहायक फौजदार गनेश पाल कर रहे हैं खबरों के सिलसले में वक्तों चला एक ब्रेक का मिलते एक चुटे से ब्रेक के बाद सब जानना चाते हैं, मेरा फेवरिट कालर, मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरिट डिश, पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ, अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है, वो अच्छे टेस्ट तक पहांच ही जाता है सुरुची मसाले, खाने में हो रुची, तो घर लाइए सुरुची अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा, तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है, फ्लाइवील एविएशन अकाड़मी एक ऐसा इंस्टिटूट है, जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मैनेजमेंट जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासिर की है बवासिर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार अभ्यूदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महापुष्प सोसाइटी शताबदीनगर चौक से मनीशनगर रोड नागपूर ब्रिके बैद आपका स्वागत है केंद्र वराजे सरकार सिर्फ जय जवान जय किसान की गोशना बाजी करती है लेकिन किसानों की परेशानियों पर उनका कोई ध्यान ही नहीं है सरकारी खरित केंद्रों पर स्वो उत्पादित अनाज नहीं बेचा जा सबतां क्योंकि सरकार ध्यान नहीं दे रही है किसानों ने विविद प्रश्णों को लेकर मोर्चा निकाला है कुछ चावल मिल मालिकों के लाप के लिए दो या तिन विधायकों ने राज्य सरकार को इस साल बोनस नहीं देने के लिए मजबूर किया जबकि किसान वास्तों में प्रती एकर 15 से 18 क्विंटल अनाच का उत्पदन कर रहे थे किवल 9 क्विंटल 60 किलो सरकारी धान की खरित की गई थी अध्यक्षा अतुल गन्यारवार ने पूछा कि क्या किसान बचा हुआ माल नीजी व्यापरियों के गले में डाल दे राज्य सरकार ने इस वर्ष कुछ लोगों के लाप के लिए कोई बोनस नहीं दिया है क्योंकि राज्य के बाहर से कोई माल नहीं आ रहा है बोनस के जगे डीबीटी के जरीए गरांट देने की गोशना की गई लेकिन अभी तक कि किसी किसान को अनुदान नहीं मिला है वो अनुदान तुरंट दिया जाना चाहिए चामुर्शी तालुका में रभी धान बिकरी के लिए 595 किसान उन्हें उपस्तिती दर्च कराई हाला कि खरिदारी सीमा समाप्त होने से सैकड़ों किसान धान खरिदने में फस गए अनुमंडल पतादीकारी तोडसाम के माध्यम से राजसरकार को तेज सुत्रिय याचिका भेज कर सीमा बढ़ाने की मांग की गई मियमे तरुन चुकाने वारे किसानों को 50,000 रुपे की सबसेड़ी ततकाल दी जाए कर्ज माफिस से वंचित किसानों को योजना का लाब दिया जाए ऐसी मांगे की गई को अविलंब अशास के मदद दी जाए ऐसी मांग की जा रही है इंदीनों आर्मोरी में शेर के हमले में वृद्धी हुई है इस पर कोई उपाय निकाला जाए ऐसी मांग वन विभा को की जा रही है कैमरा परसन बाबु कुरेशी के साथ वर्सा से सतेश पारधी की रिपोर्ट आज सुपर साड़े ऐड़ बजी के दौरान गोंदिया जिले के दवनी वाड़ा पुलिस थाना अंतरगत महल गाउ मार्ग पर जारहे रेती से भरे टिपर क्रमांक M.H.35 AG.4099 के चालक ने लापरवाही से सामने जा रहे ट्रैक्टर को टकर मार दी जिसकी वजह से वो 50 फिट घिसट कर गया टकर इतनी भयांकर थी कि एक हमाल की जगर पर ही दर्दनाक मौत होगी अन्य खायलों को प्राइवेट अस्पताल ले चाया गया जहां उनका उपचार चल रहा है गावबासियों ने घटना से और पुलिस के देर से आने की वजह से गुस्दे में आकर टिपर को आग लगा दी परिसर पे हड़कम मज गया आगे की जाँज जारी है खेद गयते खाद खाली करने के लिए अच्छा ते रिटन आ रहे थे और उसी समय पिछे से टिपर आ रहा था उसने ओटेक मार के सर्फ ट्रैक्टर के बड़े टायर के मुंडे को फोका और उसी के बाद जो उसने घसीरते हुए लेकर गया कम से कम पचास मेटर तक के उसने घसीरते लेकर गया और सभी उसमें हमारे भाई जो थे कित्य लोग ते टेक्टर में तो हमारा जो भाई था दर्मरा जागा से जगह पर ही एक्स पारोड बाकी धायलोग से दवाहने में भरती आयसा यह वासुत करने लिए यह केस हुआ इसके पर में सासन के तरफ से कुछ म एड्मिट है सर अभी उनके टीटमेंट के लिए कुछ रासी बिलना चीए उनकी बिताबर सीरेस है सब्सक्राइब दो तीन दने सीरेस है यह के वह भरती है और दो के तो पर एक दोगा पहर तुड़ गया है इसके पर में कारवाई हो नचीए विल्कु आर्जेंड एग जगें नहीं यह हूरा है कि प्रहजर्ण दोगा जधर ग कि अगया पस्दपार विकेपीनीवस के लिए कैमेरा पर सन्रमा कान खोबडा गरुक रिपोर्ट पुर्वोर्जा मंत्री चंदरशकर बावन को लेने अपनी प्रतिक्रिया देते वे कहा कि राश्वदी कॉंग्रेस पार्टी ने प्रधान मंत्री का मान रखना चाहिए, उनका शुक्री आदा करना चाहिए, कोई भी देश का पंत प्रधान किसी राज्य की मंत्री को भाशन क नहीं रोका, बल्कि उन्होंने ही अजित्पवार को भाशन देने के लिए कहा, राश्वदी कॉंग्रेस ते उनका शुक्री आदा करना चाहिए, ना कि कोई सवाल उठाना चाहिए. चाहिए. प्रकल्प देवेन्न फण्डविस सरकानी पुर्ण केला त्या प्रकल्प उग्णाट करता रा त्याटि कानी तुम्ची पदर काया है तो विकी बी नियूस के दो पहर के बुलिटिन में अभी इतना ही आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहिए विकी बी नियूस नमस्कार कर दो विकी बी नियूस नमस्कार